Hi everyone, welcome back to women circle. आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चेदानी का बाहर आना यानी कि Uterus Prolapse होना। तो ये क्यों होता है? अब जो बच्चेदानी होती है वो हमारी जो पेल्विस होती है, पेल्विस एरिया में उसके बीच में ये कई सारे मसल्स, लिगामेंट और टिश्यूज़ के साथ वहाँ पे होती है। और बच्चेदानी बाहर कब आती है? जब यही जो मसल्स हैं वो कमज़ोर होने लगती है तो बच्चेदानी धीरे धीरे बाहर आ सकती है। ऐसा क्यों होता है? इसका कारण कई है। उसमें सबसे पहला कारण है कि अगर आप बहुत जल्दी जल्दी प्रेग्नेंट हो रही हैं, बहुत जल्दी जल्दी आपकी डिलीवरी हो रही है, ख़ास करके नॉर्मल डिलीवरी हो रही है, तो उस पर बच्चेदानी पे बहुत ज़्यादा ज़ोर पड़ता है और जल्दी जल्दी डिलीवरी होने की वजह से बार बार ज़ोर पड़ता है, तो उससे मांसपेशियां कमज़ोर होने लगती हैं और इस वजह से भी कई बार बच्चेदानी बाहर आ जाती है। और उसके अलावा अगर आपको लंबे समय से कब्ज़ रहता है, आप ध्यान नहीं देती हैं, आप पॉटी करने जब भी जाती हैं तो उस टाइम में भी आपको काफ़ी ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है, तो इस वजह से भी कई बार Uterus Prolapse हो जाता है। और कई बार बहुत ज़्यादा मेहनत करने की वजह से, बहुत ज़्यादा बोझ उठाने वाले काम करने की वजह से, बहुत वेट उठाने वाले, वेट ज़्यादा उठाने वाले काम करने की वजह से, वेट लिफ्टिंग करने की वजह से भी आपको बच्चेदानी बाहर आने की समस्या हो सकती है। और अगला जो है वो है आपकी एज बढ़ना। जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है वो लेवल उसका कम होने लगता है बॉडी में, और उस वजह से आपकी जो यूट्रस की मसल्स हैं वो कमज़ोर हो सकती है और उस वजह से भी आपको आपकी जो बच्चेदानी है वो बाहर आ सकती है। तो ये कई सारे कारण हो गए जिस वजह से बच्चेदानी बाहर आ जाती है। अब इसके कई स्टेज होते हैं बच्चेदानी बाहर आने के। तो जो फर्स्ट स्टेज होता है उसमें ऐसा होता है कि जो बच्चेदानी का मुंह है वो थोड़ा नीचे की ओर सरकने लगता है, तो पहले स्टेज में ये होता है। और दूसरे स्टेज में जो होता है, जो बच्चेदानी का मुंह है यानी कि जो सर्विक्स है वो आपके वेजाइना के एकदम पास, वेजाइना के मुंह के पास आ जाती है। और थर्ड स्टेज में ये होता है कि जो सर्विक्स है यानी कि जो बच्चेदानी का मुंह है वो वेजाइना से थोड़ा सा बाहर निकल आता है, बाहर निकल आता है। और जो लास्ट स्टेज होता है उसमें ये होता है कि वेजाइना से सिर्फ बच्चेदानी का मुंह ही नहीं, सिर्फ सर्विक्स ही नहीं, पूरी बच्चेदानी बाहर आ जाती है। तो ये इसके कई स्टेज हैं। और जो सबसे इसका लास्ट स्टेज है यानी कि बच्चेदानी पूरी तरह से बाहर आना, इसको प्रोसिडेंटिया कहा जाता है। ये सभी जो परेशानियां हैं, सारे जो स्टेज हैं, ये आपके बच्चेदानी में जो जो उसकी मांसपेशियां होती हैं उसकी कमज़ोरी के कारण होता है। और ये स्टेज उस पर डिपेंड करता है कि वो मांसपेशियां कितनी कमज़ोर हो चुकी हैं। और इसका असर आपके यूरिनरी ब्लैडर यानी कि आपका मूत्राशय और आपके मलाशय दोनों के ऊपर भी पड़ता है। अब इसके लक्षण क्या हैं? तो इसके लक्षण में आपको पेट के नीचे हिस्से में या पीठ के साइड में आपको दर्द महसूस होगा और आपको ऐसा फील होगा कि जैसे कि आपके वेजाइना से कुछ बाहर आ रहा है।
उसी के साथ साथ आपको बैठने में भी दिक्कत होगी, क्योंकि जब आप बैठेंगी तो uterus जो बाहर निकला है वो टच होगा और इससे आपको दिक्कत होगी और आपको इसके अलावा चलने में भी दिक्कत होगी, आपको कॉन्स्टिपेशन रहेगा और आपको पेशाब करने में या मल त्याग करने में भी परेशानी होगी। अब इसके उपाय में आप क्या कर सकती हैं, तो इसके उपाय में सबसे पहले आप अपना वेट कम करिए, मोटापा कम करिए, क्योंकि कई बार बहुत ज़्यादा मोटे होने की वजह से भी पेट पे दबाव पड़ता है, उस वजह से भी दिक्कत होती है। तो मोटापे को कम करिए, फाइबर रिच डाइट लीजिए, हैवी फाइबर वाली डाइट लीजिए, जिससे आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़ बिल्कुल ना हो, और जब कब्ज़ नहीं होगा तो भी Uterus Prolapse होने की दिक्कत कम से कम होगी। और कोशिश करें कि एक से दूसरे बच्चे के बीच में थोड़ा गैप रखें, जिससे कि बहुत जल्दी जल्दी बच्चेदानी के ऊपर, uterus के ऊपर दबाव ना पड़े। और उसके अलावा आप बहुत ज़्यादा भारी सामान मत उठाएं, भारी सामान उठाने से परहेज़ करें। और आप Keigels Exercises कर सकती हैं, ये आपके जो uterus का मसल्स है उसको स्ट्रॉन्ग करेगा। इसके अलावा आप डॉक्टर के पास जा सकती हैं, डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन देंगे, कुछ एक्सरसाइज की सलाह देंगे। और अगर बात इससे आगे बढ़ चुकी है तो वो आपके वेजाइना के अंदर uterus के सपोर्ट के लिए एक सपोर्टिंग डिवाइस पेसरी का यूज़ करते हैं, जिससे आपके uterus को सपोर्ट मिलता है और वो बाहर की ओर नहीं खिसक पाता। अगर कम है ये समस्या तो एक पेसरी से ही काम चल जाता है, वरना उसके अलावा भी यूज़ करना पड़ता है। अब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अब अगर आप इसका यूज़ करती हैं तो ये परमानेंट भी होता है और टेम्परेरी भी हो सकता है। और इसका यूज़ करने के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि आपको वेजाइना में जलन फील हो सकती है, या आपको जो वेजाइनल डिस्चार्ज होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा स्मेल, बैड स्मेल आपको फील हो सकती है। तो ये हो गया। और उसके अलावा अगर बच्चेदानी आपकी पूरी तरह से बाहर है, इस तरह से नहीं कंट्रोल हो रहा है, तो कई बार डॉक्टर सर्जरी करके आपके uterus को निकाल देते हैं। तो ये कई सारी कंडीशन है जिसमें जिस तरह की आपकी कंडीशन है डॉक्टर उस हिसाब से ट्रीटमेंट करते हैं। अगर आपकी शुरुआत है अभी तो आप घरेलू तरीक़ों से ही फ़ायदा हासिल कर सकती हैं, लेकिन अगर बात आगे बढ़ चुकी है तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।